नमस्कार। maharashtra में सियासी उथल-पुथल के बाद भाजपा ने 2024 के आम चुनाव में uddhav thackeray के सियासी वजूद को ढहाने की पूरी भूमिका तैयार कर ली है। उधर uddhav thackeray सत्ता गंवाने के बाद किसी तरह पार्टी बचाने की कोशिश में लगे हुए हैं। पार्टी पर उनकी पकड़ किस कदर कमजोर हो रही है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उनके सांसद एनडीए उम्मीदवार को जो है समर्थन पर अड़े हुए हैं, जो कि एनडीए ने द्रौपदी को दरअसल प्रेसिडेंट पद के लिए कैंडिडेट बनाया है। आपको बता दें कि shivsena के 40 विधायकों के भाजपा से हाथ मिलाने के बाद दावे किए जा रहे हैं कि बहुत ही जल्द सांसद से लेकर के स्थानीय स्तर के नेता तक शिंदे गुट के साथ में आ जाएंगे। वहीं पार्टी सिंबल को लेकर के uddhav thackeray गुट का चुनाव आयोग तक पहुंचना दिखाता है कि ये उनके लिए अब अस्तित्व की लड़ाई बन चुकी है। विधायकों की बगावत के बाद चर्चा है कि कई सांसद भी पाला बदलने वाले हैं। uddhav thackeray ने मातोश्री में सांसदों की बैठक बुलाई थी, जिसमें केवल और केवल 11 सांसद ही पहुंचे और 7 बैठक में अनुपस्थित भी रहे। वहीं कुछ सांसदों ने uddhav thackeray को शिंदे से सुलह करने की भी सलाह दे डाली है। जो सांसद भारतीय जनता पार्टी के साथ में जा सकते हैं, उनमें एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे और भावना गवली जैसे नाम शामिल हैं। वहीं shivsena के सांसद इस बात पर अड़े हैं कि uddhav thackeray एनडीए की राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन करने का फैसला लें। दूसरी तरफ अघाड़ी गठबंधन में कांग्रेस व राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के साथ होने की वजह से uddhav thackeray पर यशवंत सिन्हा का समर्थन करने का दबाव है। इस उहापोह में भी सांसदों के टूटने की लगातार आशंका बनी हुई है। अगर सांसद भी uddhav thackeray का साथ छोड़ देते हैं तो जाहिर सी बात है कि उनके लिए साल 2024 का रण भी मुश्किल हो जाएगा। maharashtra में कुल 84 रिजर्व लोकसभा सीटें हैं। वहीं maharashtra में 33% मराठा कम्युनिटी है। ये दोनों ही वोट भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही अहम हैं। ऐसे में maharashtra में एकनाथ शिंदे को मुख्यमंत्री बनाकर के भारतीय जनता पार्टी ने साल 2024 की तैयारी कर ली है। जाहिर सी बात है कि इसका असर लोकसभा चुनाव पर भी पड़ेगा। शिंदे को सीएम बनाकर भारतीय जनता पार्टी ने ncp के sharad pawar की भी जो है काट निकाल ली है, जो कि maharashtra की राजनीति का बड़ा चेहरा है। एकनाथ शिंदे ने दावा किया था कि बहुत सारे shivsena के पार्षदों और स्थानीय निकाय ग्राम पंचायतों के नेताओं में भी असंतोष का माहौल बना हुआ है और वो खुद uddhav thackeray का साथ छोड़ना चाहते हैं। अगर ऐसा होता है तो uddhav thackeray की पकड़ जमीनी स्तर पर भी खत्म हो जाएगी। वहीं भारतीय जनता पार्टी की पकड़ निचले स्तर पर भी मजबूत हो जाएगी, जिसका फायदा उसे 2024 में मिल सकता है।
अब uddhav thackeray बहुत ही अस्त व्यस्त दिखाई दे रहे हैं, पार्टी को बचाने की जुगत कर रहे हैं, पार्टी का सिंबल यानी कि चिन्ह बचाने की लगातार कोशिश में जुटे हुए हैं, चुनाव आयोग तक भागे भागे फिर रहे हैं। और इधर जो भारतीय जनता पार्टी ने मास्टर प्लान बनाया है साल 2024 के लिए, उससे कहीं ना कहीं uddhav thackeray की सियासी ज़मीन अब maharashtra से खिसकती हुई दिखाई दे रही है और sharad pawar जैसे नेता तो आंधी में जैसे धूल उड़ जाती है वैसे उड़ जाएंगे, उनका पता भी नहीं चलेगा। बहरहाल जो bjp के मास्टर प्लान से 2024 में uddhav thackeray की जो politics है कहीं ना कहीं विलुप्त हो जाएगी और जो चुनाव जो जो दरअसल अपने पार्टी सिंबल के लिए अब वो लगातार भागते हुए दिखाई दे रहे हैं, सांसदों ने भी बगावत कर दी है। इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।